प्यारे देश्वासियों नमस्कार एक लंबे अंतराल के बाद फिर से एक बार आप सब के बीच मन की बात जन की बात जन जन की बात जन मन की बात इसका हम सिलसला प्रारम कर रहे हैं चुनाव के आपाधापी में व्यस्तता तो बहुत थी लेकिन मन की बात का जो मजा है वो गायब था एक कमी महसूस कर रहा था अपनों के बीच बैटके हलके फुलके माहोल में 130 करोड देश्वासियों के परिवार के एक्स्वजन के रूप में कई बाते सुनते थे दोहराते और कभी-कभी अपनी ही बाते अपनों के लिए परिणा बन जाती थी अब कलपना कर सकते हैं कि बीच का कालखन गया होगा कैसा गया होगा रविवार आखरी रविवार 11 बजे मुझे भी लगता था कुछ छुड़ गया आपको भी लगता था ना जरूर लगता होगा मिरजीव कारकम नहीं था इस कारकम में एक जीवन तता थी अपना पन था मन का लगाव था दिलों का जुड़ाव था और इसके कारण बीच का जो समय गया वो समय बहुत कठीन लगा मुझे मैं हर पल कुछ मिस कर रहा था और जब मैं मन की बात करता हूं तब बोलता भले मै हूं शब्द शायद मेरे हैं आवाज मेरी है लेकिन कथा आपकी है पुर्शार्थ आपका है पराक्रम आपका है मैं तो सिरफ मेरे शब्द मेरी वानी का उपयोग करता था और इसके कारण मैं इस कारकम को नहीं आपको मिस कर रहा था एक खालीपन मैसूस कर रहा था एक बा लगा नहीं वो संडे वाला क्रम बना रहना चाहिए लेकिन इस संडे ने बहुत इंतजार करवाया खेर आखिर मोका मिल ही गया है एक परिवारिक माहोल में मन की बात छोटी छोटी हलकी फुलकी समाज जीवन में जो बढ़लाव का कारण बनती हैं एक प्रकार से उसका इस सिल सिलसला आगे बढ़े कई सारे संदेश पिछले कुछ महिनों में आये हैं जिसमें लोगों ने कहा कि वो मन की बात को मिस कर रहे हैं जब मैं पढ़ता हूं सुनता हूं मुझे अच्छा लगता है मैं अपनापन महसूस करता हूं कभी-कभी मुझे लगता है मेरी स्वस की यात्रा है मेरे लिए आपके साथ मेरा ये मौन समवाद एक प्रकार से मेरी स्पिरिचल यात्रा की अनुभूती का वियांस था कई लोगों ने मुझे चुनाव की आपा धापी मैं मैं केदारनात क्यों चला गया बहुत सारे सवाल पूछे हैं आपका हक है आपकी जिग् मैं चल पड़ूंगा तो शायद मन की बात का रूप भी बदल जाएगा और इसलिए चुनाव की अपाध हापी जय पराजय के अनुमान अभी पोलिंग भी भाकी था और मैं चल पड़ा ज्यादातर लोगों ने उसमसे राजनीतिक अर्थ निकाले मेरे लिए मुझ से मिलने का वो अवसर था एक प्रकार से मैं मुझे मिलने चला गया था मैं और बाते दाज नहीं बताओंगा लेकिंटना जरूर करूंगा कि मन की बात के इस अल्प विराम के कारण जो खालीपन था केदार की घाटी में उस एकांद गुफा में शायद उसने कुछ भरने का अवसर जरूर दिया था बाकि आपकी जिगासा है सोचता हूं कभी उसकी वी चर्चा करूंगा कब करूंगा मैं नहीं कह सकता ने करूंगा जरूर क्या आपका मुझे पर हक बनता है जैसे कैदार के विशे में लोगों ने जानने की इच्छ व्यक्त की हैं वैसे एक सकारात्म कारण से बिलकुल अलग होते हैं एक प्रकार से आपकी चिठी भी मेरे लिए कभी प्रेणा का कारण बन जाती हैं तो कभी उर्जया का कारण बन जाती हैं कभी कभी तो मेरी विचार प्रक्रिया को धार देने का काम आपके कुछ शब्द कर देते हैं लोग देश और समाज के स ये भी विशेस्ता हैं कि साथ साथ समाधान का भी कुछ न कुछ सुझाव कुछ न कुछ कलपना प्रत्यक्ष परोक्ष रूप में प्रगट कर देते हैं अगर कोई स्वच्छता के लिए लिखता है तो गंदगी के प्रति उसकी नराजगी तो जता आता है लेकिन स्वच्छत से देखें हैं वो भी बताता है और जो कलपनाएं उसके मन में हैं वो भी चित्रित करता है याने एक प्रकार से समस्याओं का समाधान समाज व्यापी कैसे हो इसकी जलक आपकी बातों में मैं महसूस करता हूं मन की बात देश और समाज के लिए एक आइनी की तरह है यह हमें बताता है कि देश्वासियों के भीतर अंदरूनी मजबूती, ताकत और टैलेंट की कोई कमी नहीं है। जरुरत है उन मजबूतियों और टैलेंट को समाहित करने की, अउसर प्रदान करने की, उसको क्रियानुईत करने की। मन की बात ये भी बताता है कि देश की तरक्की में सारे 130 करोर देश्वासी मजबूती और सक्रियता से जुड़ना चाहते हैं। और मैं एक बात जरुर कहूंगा, मन की बात में मुझे इतने चिछियां आती हैं, इतने टेलिफोन कॉल आते हैं, इतने संदेश मिलते हैं, लेकिन शिकायत का तत्व बहुत कम होता है। और किसे ने कुछ मांगा हो, अपने लिए मांगा हो, ऐसी तो एक भी बात गत पांच वर्स में मेरे ध्यान में नहीं आई है। मुझे कितनी उर्जय मिलती होगी, आपको कल्पना नहीं है, कि आप मुझे चलाते हैं, आप मुझे दोडाते हैं, आप मुझे पल-पल प्राणवान बनाते रहते हैं, और यही नाता, मैं कुछ मिस करता था। आज मिरा मन खुश्यों से भरा हुआ है। आखरी मन की बात में मैंने कहे दिया था, कि मैं कुछ महीनों के बात फिर से आपके पास आउँगा। आपने मुझे लाया है, आपने ही मुझे बिठाया है, और आपने ही मुझे फिर से एक बार बोलने का आउसर दिया है। इसी भावना के साथ चलिए मन की बात का सिलसला आगे बढ़ाते हैं। जब देश में आपातकाल लगाया गया, तब उसका विरोथ सिर्फ राजनेती के दाइरे तक सिमित नहीं रहा था। जेल के सलाखों तक आंदोलन सिमट नहीं गया था। जन जन के दिल में काक्रोश था। खोये हुए लोकतंतर की एक तड़प सी। दिन राज जब समय पर खाना खाते हैं तब भूग क्या होती इसका पता नहीं होता है। ऐसे ही सामाने जीवन में लोकतंतर के अधिकारों के क्या मजा है वो तो तब पता जलता है जब कोई लोकतंतर का धिकारों को छिन लेता है। आपातकाल में देश के हर नागरिक को लगने लगा था की उसका कुछ छिन लिया गया है। जिसका उसने जीवन में कभी उप्योग नहीं किया था वो भी अगर छिन गया है तो उसका एक दर्द उसके दिल में था और ये इसलिए नहीं था कि भारत के समिधान ने कुछ ववस्थाइं की हैं जिसके कारण लोकतंत्र पनपा है समाज ववस्था को चलाने के लिए समिधान की विजरुवत होती हैं काईदे कानून नियमों की भी अवशक्ता होती हैं अतिकार और कर्तवे की भी बात होती हैं लेकिन भारत गर्व के साथ कह सकता है कि हमारे लिए कानून नियमों से परे लोकतंत्र हमारे समस्कार है लोकतंत उसकी कमी देश्वासी महसूस करते हैं और आपात काल में हमने अनुभव किया रहा और इसलिए देश अपने लिए नहीं एक पूरा चुनाव अपने हित के लिए नहीं लोगतंत्र की रक्षा के लिए आहुत कर चुका था शायद दुनिया के किसी देश में वहां के जन जन ने लोगतंत्र के लिए अपने बाकी हकों की अधिकारों की आवशक्ताओं की परवा न करते हुए सिरफ लोगतंत्र के लिए मर्दान किया हो था ऐसा एक चुनाव इस देश ने सततर में देखा था हाली में लोगतंत्र का महा परव बहुत बड़ा चुनाव भिहान हमारे देश में संपन हुआ अमीर से लेकर गरीब सभी लोग इस परव में खुसी से हमारे देश के भविश का फैस्टा करने के लिए तत पड़ थे जब कोई चीज हमारे बहुत करीब होती है तो हम उसके महत्व को अंडरेस्टमेट कर देते हैं उसके एमेजिंग फैक्स भी नजर अंदाज हो जाते हैं हमें जो बहुमुल्य लोगतंत्र मिला है उसे हम बहुत आसानी से ग्रांटेड मान लेते हैं लेकिन हमें स्वयम को य याद दिलाते रहना चाहिए कि हमारा लोगतंत्र बहुत ही महान है और इस लोगतंत्र को हमारी रगों में जगा मिली हैं सद्यों की साधना से पीड़ी दर पीड़ी के समस्कारों से एक विशान व्यापक मन की अवस्था से भारत में 2019 के लोगसभा चुनाओं में 61 करोड से बहुत ही सामाने लग सकती हैं लेकिन अगर दुनिया के हिसाब से मैं कहूं अगर एक चीन को हम छोड़ दें तो भारत में दुनिया के किसी भी देश की आबादी से जादा लोगों ने वोटिंग किया था जितने मद्दाताओं ने 2019 के लोगसभा के चुनाओं में वोट दि जन संक्या से भी जादा है यह हमारे लोग तंत्र की विशालता और व्यापक्ता का परिच्छा कराती हैं 2019 का लोगसभा का चुनाओ अब तक के इतिहास में दुनिया का सबसे बड़ा लोगतांत्रिक चुनाओ था आप कल्पना कर सकते हैं इस प्रकार के चुनाओ संपन करा लोग तंत्र के इस महायग्य को सफलता पूरवक संपन कराने के लिए जहां अर्दसाइनिक बनों के करीब 3 लाग सुरक्षा कर्मियों ने अपना दाइक तो निभाया वही अलग लग राज्यों के 20 लाग पुलिस कर्मियों ने भी परिश्रम की पराकास्ठा की इनी लोगो से जादा EVM मशीन सत्रा लाग से जादा विवी पैट मशीन अब कलपना कर सकते हैं कितना बड़ा ताम जाओं इसलिए किया गया ताकि हसुनिस्षित किया जा सके कि कोई मद्दाता अपने मताधिकारी से वन्चित ना हो अरुणाचल पदेश के एक रिमोट इलाके में महज एक महिला मद्दाता के लिए पोलिंग स्टेशन बनाया गया आपको यह जानकर आश्चेज होगा कि चुनाव आयोक के अधिकारियों को वहां पहुंचने के लिए दो दो दीन तक यात्रा करनी पड़ी यही तो लोकतंत्र का सच्चा सम्मान है दुनिया में सबसे जादा उ भारत में ही है यह मद्दान केंद्र हिमाचल प्रदेश के लाहुर स्पितिक शेत्रे में 15,000 फीट की उचाई परस्तीत है इसके अलावा इस चुनाव में गर्व से भर देने वाला एक और तथ्य भी है शायद इत्यास में ऐसा पहली बार हुआ है कि महिलाओं ने का मद्दान प्रतिशत करीब करीब बराबर था इसी से जुड़ा एक और उत्सा वर्दक तत्य यह है कि आज संसद में रिकार्ड 78 महिला संसद है मैं चुनाव आयोक को और चुनाव प्रक्रिया से जुड़े प्रतेक व्यक्ति को बहुत-बहुत बधाई देता हूं और भा चारे देश्वासियों आपने कई बार मेरे मुह से सुना होगा बुके नहीं बुक मेरा आग्रह था कि क्या हम स्वागत सतकार में फूनों के बजाए किताबे दे सकते हैं तब से काफी जगा लोग किताबे देने लगे हैं मुझे हाली मैं किसी ने प्रेमचिन की लोगप्र या फिर से पढ़ने को मौका मिल गया प्रेमचिन ने अपनी कहानियों में समाज का जो यथार चित्रन किया है पढ़ते समय उसकी छवी आपके मन में बनने लगती हैं उनकी लिखी एक एक बात जीवन धोड़ती हैं सहज सरल भाषा में मानवीय समय नावों को अभिवेक्त करने वाली उनकी कहानिया मेरे मन को भी छू गई उनकी कहानियों में समूशे भारत का मनोभाव समाहित है जब मैं उनकी लिखी नशा नाम की कहानी पढ़ रहा था तो मेरा मन अपने आप ही सवाज में व्यापता आर्थिक विसमताओं पर चला गया मुझे अपनी विवाव के बीर की इस कहानी से सिख मिलती है कि अगर आप साउधान नहीं है तो बुरी संगति का असर कप चड़ जाता है पता ही नहीं लगता है दूसरी कहानी जिसने मेरे दिल को अंदर तक छू लिया वहती इदगाह एक बालक के समवेदन सिलता उसका अपनी दादी के लिए पक्व भाव चार-पांच साल का हमीद जब मेले से चिम्टा लेकर अपनी दादी के पास पहुंता है तो सच मायने में मानविय सम्वेदना अपने चरम पर पहुंच जाती है इस कहानी की आखरी पंक्ति भाव करने वाली है क्योंकि उसमें जीवन की एक बहुत बड़ी सच चाहिए बच्चे हामीद ने बुड़े हामीद का पाट खेला था बुड़िया आमिना बाली का आमिना बन गई थी ऐसी ही एक बड़ी मार्मिक कहानी है पुस्की रात इस कहानी में गरीब किसान जीवन की विडमना का सजीव चितरन देखने को मिला अपनी फसल नस्ट होने के बाद भी हल्दु किसान इसलिए खुश होता है क्योंकि अब उसे कड़ाकी की ठंड में खेत में नहीं सोना पड़ेगा हाला कि एक कहानिया लगभग सदी भर पहले की है लेकिन इनकी प्रसंगिक्ता आज भी उतनी ही मैसुस होती है इन्हें पढ़ने के बाद मुझे एक अलग प्रकार के अनुभूती हुई है जब पढ़ने की बात हो रही है तो अभी केसी मीडिया में मैं केरल की अक्षरा लाइबरी के बारे में पढ़ रहा था आपको यह जानकर आश्यर्य होगा कि लाइबरी इडुकी के घने जंगलों के बीच बसे एक गाउं में है यहां के प्रात्मिक विद्याले के सिक्षक पी के मुर्ली धरन और छोटी सी चाय की दुकान चलाने वाले पीवी चिन्ना थंपी इन दोनों इस लाइबरी के लिए अथक परिश्म किया है एक समय ऐसा भी रहा जब गठर में भरकर और पीट पर लात कर यहां पुस्तके लाई लाखों के संख्या में हर आयू वर्क के व्यक्ति पुस्तक पढ़ने के इस अभ्यान में हिस्ता लिया था। उसके बारे में जान पाएंगे मेरे प्यारे देशवासियों मुझे इस बात के खुशी है कि हमारे देश के लोग उन मुद्दों के बारे में सोच रहे हैं जो न केवल वर्तमान बलकि भविश के लिए भी बड़ी चुनावती हैं मैं नरेंद्र मुद्य एप और माय गौप पर आपके कॉमेंट्स बढ़ रहा था और मैंने देखा कि पानी की समस्या को लेकर कई लोगों ने बहुत कुछ लिखा है बेलगावी के पवन गोराई भूमलेश्वर के सितांचु मोहन परिदा इसके अलावा यश्शर्मा सहाब अलताफ और भी कई लोगों ने मुझे प पानी का हमारी संस्कृति में बहुत बड़ा महत्म है रुग्वेत के आपह सुक्तम में पानी के बारे में कहा गया है आपो हिष्टा मयोभुव स्थान उर्जे दधातन महे रणाय चक्षसे योव सिवतमूरसह तस्य भाजय तेहन उष्टी दिव मातरह अर्थात जलही जी जीवन दारीनी शक्ती उर्जा का स्रोथ है आप मा के समान यानि मात्रुवत अपना आशिर्वात दें अपनी कृपा हम पर बर्साते रहें पानी की कमी से देश के कई हिस्से हर साल प्रभावित होते हैं आपको राश्य होगा कि साल भर में बर्सा से जो पानी प्राप्त हो अब समय आ गया है इस समस्या का समाधान निकाला जाए मुझे विश्वास है हम दूसरी और समस्याओं के तरह ही जन भागिदारी से जन सक्ति से 130 क्रोड देश वास्यों के सामर्त्य सयोग और संकल्प से इस संक्ट का भी समाधान कर लेंगे जल की महत्ता को सर्वो पर ही रखते हुए देश में नया जलशक्ती मंत्राले बनाये गया है इससे पानी से सम्मंदित सभी विश्वाओं पर तेजी से फैसले लिए जा सकेंगे कुछ दिन पहले मैंने कुछ अलग करने का प्रयास किया मैंने देश भर के सरपंचों को पत्र लिखा ग्राम प्रधान को मैंने ग्राम प्रधानों को लिखा कि पानी बचाने के लिए पानी का संचे करने के लिए वर्षा क्या ब्यूंद ब्यूंद पानी बचाने के लिए वे ग्राम सभागी बैठक बलाकर गाउओं वालों के साथ बैठकर कि विचार मिमस करे मुझे प्रसनता है कि उन्होंने इ जलकी एक एक बुन का संचय करने का संकल्प लिया। आज मन की बात कारकम में मैं आपको एक सरपंच की बात सुनाना चाहता हूँ। सुनिए जारखन के हजारी बाग जिले के कटक मसांडी ब्लॉक की लुपुंग पंचयत के सरपंच ने हम सब को क्या संदेश दिया है। साहित भेल थीन। और पानी बचावे खतिल, तलाव के सफाई, नया तलाव बनावे ले, सर्म दान करके आपन आपन भागिदारी निभावे ले गामा के लोगवन ने त्यार भेल थीन। बारिश से पहले ये उपाय करके हमने के आगे दिकत पानी के लिए ना होता है। ये अच्छा रहला है कि हमने के परधान मंत्री हम इनके ठीक समय में अगाह कर दिल दिन। बिर्शा मुंडा की धर्ती जहां प्रकृति के साथ तालमेल बिठाकर रहना संस्कृति का हिस्सा है। वहां के लोग एक बार फीर जल समरक्षन के लिए अपनी सक्रिय भूमी का निभाने के लिए तयार है। मेरी तरब से सभी ग्राम प्रधानों को सभी सरपंचों को उनकी सक्रियता के लिए बहुत बहुत शुब कामना है। देश भर में ऐसे कई सरपंच है जिन्नोंने जल समरक्षन का बेड़ा उठा लिया है। एक प्रकार से पूरे गाउं का ही वो अवसर बन गया है। ऐसा लग रहा है कि गाउं के लोग अब अपने गाउं में जैसे जल मंदिर बनाने के स्पर्धा में जूड गए हैं। जैसा कि मैंने कहा सामोही प्रयास से बड़े सकार अक्पक प्रणाम प्राप्त हो सकते हैं। पूरे देश में जल संक्ट से निपटने का कोई एक फर्मिला नहीं हो सकता है। इसके लिए देश के अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग तरीके से प्रयास किये जा रहा है। लेकिन सबका लक्ष एक ही है और वह है पानी बचाना जल समुरक्षन। पंजाब में ड्रेनीर लाइन्स को ठीक किया जा रहा है। इस प्रयास से वाटर लॉगिंग की समस्या से छोटकारा मिल रहा है। तेलंगणा के थिमाई पल्ली में टैंक के निर्मार से गावों के लोगों की जीनगी बदल रही है। राजस्तान के कबीर धाम्य खेतों में बनाए गए छोटे तालावों से एक बड़ा बढलाव आया है। मैं तमिन्नाडू के वेलोर में एक सामुईक प्रयास के बारे में पढ़ रहा था। नाग नदी को पुनर जीवित करने के लिए बीस हजार महिलाए एक साथ आई। मैंने कटवाल के उन महिलाओं के बारे में भी पढ़ा है जो आपस मैं मिलकर रेइन वोटर हार्वेस्टिंग पर बहुत अच्छा काम कर रही है। मज़े विश्वात है कि इस प्रकार के कई प्रयास किये जा रहे हैं और जब हम एक जूट होकर मजबूती से प्रयास करते हैं तो असंभव को भी संभव कर सकते हैं। जब जन जन जुडेगा जल बचेगा। आज मन की बात के माध्यम से मैं देश्वाश्यों से तीन अनुरोध कर रहा हूँ। मेरा पहला अनुरोध है जैसे देश्वाश्यों ने सुच्छता को एक जन आंदोलन का रूप दे दिया। आईए वैसे ही जल सवरक्षन के लिए एक जन आंदोलन की शुरुवात करें। हम सब साथ मिलकर पानी की हरबून को बचाने का संकल्प करें। और मेरा तो विश्वास है कि पानी परमेश्वर का दिया हुआ प्रसाध है। पानी पारस का रूप है। पहले कहते थे कि पारस के स्पर्स से लोहा सोना बन जाता है। मैं कहता हूँ पानी पारस है और पारस से पानी के स्पर्स से नवजीवन निर्मित हो जाता है। पानी की एक एक मुन को बचाने के लिए एक जागरुकता भियान के सुरुवात करें। इसमें पानी से जुड़ी समस्याओं के बारे में बताएं, साथ ही पानी बचाने के तरीकों का प्रचार प्रथार करें। मैं विशेश रुप से अलग-अलग छेत्र की हस्तियों से जल समरक्षन के लिए इनोवेटिव केमपेंज का नेतरुत्व करने का आगरह करता हूँ। जुटें, आप देखिए, अपनी आँखों के सामने हम परिवर्तन देख पाएंगे। देशवास्यों से मेरा दूसरा अनुरोध है। हमारे देश में पानी के सवरक्षन के लिए कई पारम-पारिक तरीके सद्यों से उप्योग में लाई जा रहे हैं। मैं आप सभी से जल सवरक्षन के उन पारम-पारिक तरीकों को शैर करने का आगरह करता हूँ। आप मैंसे किसी को अगर और मंदर पुझ्य बापु के जन्मस्थान पर जाने का मोका मिला होगा। तो पुझ्य बापु के घर के पीशे ही एक दूसरा घर है। वहाँ पर 200 साल पुराना पानी का ठंका है। और आज भी उसमें पानी है। और बरसाद के पानी को रोकने की विवस्ता है। तो मैं हमेशा कहता था कि जो भी किर्ती मंदिर जाएं वो उस पानी के टंके को जरूर देखे। ऐसे कई प्रकार के प्रोग हर जगा पे होंगे। आप सभी से मेरा तीसरा अनुरोध है। जल सवरक्षन की दिशा में महत्वपुन योगदान देने वाले व्यक्तियों का, स्वयम से भी संस्थाओं का और इस ख्षेतर में काम करने वाले हर किसी का। उनकी जो जानकारी हो उसे आप शेर करें ताकि एक भहती समरुद्ध, पानी के लिए समर्पित, पानी के लिए सक्रिय, संगठनों का, व्यक्तियों का एक डेटाबेस बनाया जा सके। आईए हम जल्द सवरक्षन से जुड़े जादा से जादा तरीकों की एक सूची बिना कर लोगों को जल्द सवरक्षन के लिए प्रेरीत करें आप सभी हैश्टेग जनशक्ति फोर जलशक्ति हैश्टेग का उप्योग करके अपना कंटेंट शेर कर सकते हैं। मेरे पेरे देशवाश्यों, मुझे और एक बात के लिए भी आपका आपहार व्यक्त करना है और दुनिया के लोगों का भी आपहार व्यक्त करना है। 21 जून को फिर से एक बार योग दिवस में जिस सक्रियता के साथ उमन के साथ एक एक परिवार के तिन तिन चार चार पेडियां एक साथ आ करके योग दिवस को मनाया। होलिस्टिक हेल्थ के लिए जो जागरुकता आई है उसमें योग दिवस का महत्में बढ़ता चला जा रहा है। प्रदान मत्रियों जाने मानी हस्ति हों सामयने नागरिकों ने मुझे ट्वीटर पर दिखाया कि कैसे होना ने अपने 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 देश में योग बनाया। उस दिन दुनिया एक बड़े खुशाल परिवार के तरह लग रही थी। हम सब जानते हैं कि एक स्वस्त समाज के निर्मान के लिए स्वस्त और सम्वेदन सिल विक्तियों की आवश्यक्ता होती है। और योग यही सुनिश्चित करता है। इसलिए योग का प्रचार प्रसार समाज सेवा का एक महान कार्य है। कैसी सेवा को मानेता देकर उसे सम्मानित नहीं किया जाना चाहिए। वर 2019 में योग के प्रमोशन और डेवलप्मेंट में उत्कृष्ट योगदान देने के लिए प्राइम मिनिस्टर सेवार्ड की घोष्णा अपने आप में मिरे लिए एक बहुत बड़े संतोष की बात थी। यह पुरश्कार दुनिया भर के उन संगर्णों को दिया गया है जिसके बारे में आपने कल्पना तक नहीं की होगी कि उन्होंने कैसे योग के प्रिचार प्रसाद में महत्पण योगदान दिये हैं। उधान के लिए जापान योग निकेतन को लीजिए। जिसने योग को पूरे जपान में लोगफ्रिय बनाया है। जापान योग निकेतन वहां के कई इंस्टिटूर्स और ट्रेनिंग कोर्सिस चलाता है। या फिर इटली की मिस एंटोनिटा रोजी उन्हीं का नाम ले दि जिन्हों ने सर्व योग इंटरनेशनल के शुरुवात की और पूरे यूरोप में योग का प्रचार प्रसार किया। यह अपने आप में प्रहरक उधान है। अगर यह योग से जुड़ा विशह हैं तो क्या भारतिय इसमें पीछे रह सकते हैं। बिहार योग विद्याले मुंगेर उसको भी सम्मानित किया गया। पिछले कई दशकों से योग को समरपीत है। इसी प्रकात स्वामी राजर सिमुनी को भी सम्मानित किया गया। उन्होंने लाइफ मिशन और लकुलेश योगा इंवर्सिटी की स्थापना की। योग का व्यापक सेलिबरिशन और योग का संदेश गर गर पहुंचाने वारों का सम्मान दोनों ने ही इस योग दिवस को खास बना दिया है मेरे पैरे देश्वासियों हमारी यात्रा आज आरंभ हो रही है नए भाव नए नुभूती नया संकल्प नया सामर्थ लेकिन हां मैं आपके सुझाओं की प्रतिशा करता रहूंगा आपके विचारों से जुड़ना मेरे लिए बहुत बड़ी महत्वण यात्रा है मन की बात तो निमित है आईए हम मिलते रहें बाते करते रहें आपके भावों को सुनता रहूं संजोता रहूं समझता रहूं कभी कभी उन भावों को जीने का प्रयास करता रहूं आपके आश्रवात बने रहें आपी मेरी प्रेणा हैं आपी मेरी उर्जा हैं आओ मिल बैट करके मन की बात का मजा लेते लेते जीवन की जिम्मेवारियों को भी निभाते चले फिर एक बार अगले महने मन की बात के लिए फिर से मिलेंगे आप सब को मेरा बहुत नमस्कार